गुड मोर्निंग विद्याःती मित्रो वेल्कम बैक आजे आपने बात करी शुँ प्रक्रा नंबर एक राशानिक प्रक्रियाओ औने समिकारण तो सव प्रता मा अपने समझिए कि राशानिक प्रक्रियाओ कोने केवाई तो विद्यार्थी मित्रों तम्में अगावना दोरण मां बे प्रकारना फेरफार होई से समझी ने आवया चो कया कया तो एक राशानिक फेरफार और बीजो बहुतिक फेरफार तो सवप्रतम आपणे समझ जिए कि राषानिक फिरफार कोने केवाई और बहुतिक फिरफार कोने केवाई तो चलो आपने एक उधाहरन द्वारा एंचे समझ जिए तो अईए अगर आपने धारी लोगे 2 कागल छे अपनी पासे तो एक कागल पर आपड़े जे फेरफार करिये चे यहां सुखरसु के कागल ने फाडवा मावे ब्राबर तो कहींका आपड़े आर इतना ने फाड़े येशु तो येशु तसे चार टुकड़ाओं मा विवाजी थासे तो एकागल पर आपड़े फाड़े चे येशु तो येशु तो येशु तो येशु तो ने फाड़े ब्राबर તો હવે જયારે આપને જે બીજો કાગળથો એ બીજાપળને જાગેંષે સળગા વામાં આવએ છે तो अहीं आगर तमें जो ही सको छो के शे बीजे परिस्तीति मां जे बीजा का बीजर अपने फेरफार करें एमा सु थतु जो आँ मले छे कैनक आपने नवा पदार्थ नी उत्पति थती जो आँ मले छे कियारे फेरफार थया बाद बर आबर फेर्फार पेला सू अतु सीव bell दू जोई आद जो chancesब amen મળે છે તો હવે આવા પ્રકાણનો જે ફેરફાર થતો હોય એને આપણે સુ કઇશુ રાસાયનેક ફેરફાર કઇશુ मोले, फक्त एना सुथ आये चे आकार मां बढलाव थाये चे तो जी आवी परिस्थिती अथवा आवो फेरफार जे सर जाये के जये मां एनना आकार एननो देखाव एमनो कद आवा घून दर्मो जो बढलाए तो इव्या फिरफार ने सु क्या वाओसे बहुतिक फिरफार। के जे मासु थासे बहुतिक घुंडर मो बढ़लाता जोवा मड़ता होई छे कया कया यहीं ना कद, आकार, देखाउ यही अवस्ता, वराबर अने जे राशारीक पादार्थ मासु थासे के एमनों एक नवोज पदार तिया अगळ आपने जो आमल से तो आम हाई ती ती यहाँ आगळ के बै राशानिक फेरफार कोने के वाई अने भावतिक फेरफार कोने के वाई बराबर भावतिक फेरफार मा आपने एक बिजू एक उदार ले येतो जयम के तम्में मिननु जे पीगल वूँ जे मिन जारे सळकते हुए दर्मया श्ट अतिवए पीगल थीवए चे, बराबर तो मिननु पीगल वूँँ पन येसु थेसे एक प्रकानों भौतिक फिरफार मां होचे परां तो जे मिन सलगी रै वै बराबर जही पीगळी नेशु थाषे पच्छी ए सलक थी होए ओके तो एजी मिलनू सलक हमा रासानिक फ्यर्फार थाई जशे त्याँ आगर आहा प्रका ना जे रासानिक फ्यर्फार हो थाई छे त्यां गसु जवाबदार छे तो कई त्यां राशानिक प्रक्रिया थत्ती होवी जोईए त्यां गसु ततु अवो जोईए राशानिक प्रक्रियाओ तो आविज किटलिक रासानिक प्रक्रियाओ आपने रोज वरुज नियाथवा तो रोजीन दा जीवन मा थत्ती जोवा मर्ती होए छे तो ये कई-कई प्रक्रिया हो छे जैंके आपड़े तम्या इया अगल जोई सको छो के रोजिन दा जीवन मा जोवा मलती रासानी प्रक्रिया हो जे मा प्रथम जे प्रक्रिया छे के बई उनालामा ओडाना तापमाने दुद ने खुलो राखवामा आवे तो सुथातु जोवा मले चे दुद फाटी जत्तु उएचे अथवा तो येनू दै बनी जत्तु उएचे तो आएक प्रकार्निक येवी प्रक्रिया थाई रासानिक प्रक्रिया बराबर केम तम्हे जानों छो के एना अंदर जे दुद मा लेक्टो बेसिलेस नामना बैक्टेरिया होएचे एसु करता होएचे ये अने दही बनावामा दहीमा रुपांतरन थवामा मादद दुरूप एक प्रकार्निक खटास आवी पहला दुद नो स्वाद के वह तो एने त्यार बाद जे दुद बगडी जाये चे तो फाटी जाये चे इधर वियाने इनो स्वाद सुताई बडलाई जाये एटले के एसुताई गई एक नवु पदार त्यां अगळ आपन ने जोवा मल से ज किला ने भेजवाला वातारमा खुला राखवामा आवे तो पन सुताई चे त्यां गई राशानिक प्रक्रिया एटले के एना उपर काट लागी जतो होई चे बड़ाबर बिजु वाद करी एक तो द्राक्षनू आथवन थाई ए दर्म्यान पन एसु चे एक राशानिक प् होई चे जे सुक्ष्म जीवी चे सुनाम बोले हूं इस्ट तो जे इस्ट द्वारा जे आवा मिठा फळो होई एमने जारे कत्री ने एमा नाखवामा आवे तो ए दर्म्यान अमुक समय बाद ए जे रस होई चे ए सामाव रुपान तरी थतो होई चे आलकोहल मा रुपान त ने परही तो आपन एकुशु budhOff ! आपणे एकुशु लेग्र आणवा जे आथा बुपान थाये छे पन एक राशायानिक प्रक्रिया चे पछे बिराबर आणने जे आपने स्वास लईए चिये आपने के उक खे तो अईयां आगल किटलाक तमें राशानिक प्रक्रियाओना उदाहर सम्झाजे आपड़ा रोज बरोज नी क्रियाओमा थता जोवा मलता होई तो टूंक मा कोई पर फिर्फार थतो होई तो आपने कही सकीए छी कि तियां आगल सु थतो जोवा मलता होई छे राशानिक प्रक्रियाओ थाई रही छे एम आपने कही सकीए छे तो अविया जे राशानिक प्रक्रियाओ थती होई तो एदर में सु थतो जोवा मलसे अथवा तो कही रितना आपने समझी सकीए छे तो एनी जे दार्त नी जे प्रारमपिक प्रकृती अथ्वाई अनी ओलिक मा कोई चोकस बडलाव जोवामलतो होare अने आवी परिस्तितीजो सलंगे एनी प्रारमपिक प्रकृती अथ्वाई जोवामलतो खील्क शीहर को थती हो ए त्यां गळद जोवा मण से बड़ाबर तो आतो किटला कुदा हर नता आपड़ा जे रोजीन दा जीवन मा कई-कई परिश्थिति मा राशानिक प्रक्रिया थे जके हवे आपड़े जोईए के किटलिक प्रवुती आपणना बुक मा आपेली छे के जे एक राशानिक प्रक्रिया मों आपणने सुचन करे छे बड़ाबर कई प्रक्रिया तो जेम के एक छे मेगनेसियम नी पट्टी ने जाले सलगावा मा आवे त्यारे मेगनेसियम नी जे पट्टी होई एने सुचरवा मा आवे सलगावा मा आवे तो एपण एक प्रकानिसुचे राशानिक प्रक्रिया तो ए तमे तमारा पुस्तक मा एनी आखुरुती जोई सको जो त्यां आगल सुचरवा मा आवे छे एक मेगनेसियम नी प्रवुती तमने यंगल सम्झावी रहाङा द्यांतो सांबवल मेगनेशिम ने पट्टी suffers लोकि या एक मेगनेशिम ने पट्टी चाहिए, बराबर भऱय की यह मेगनेशिम ने पत्टी है,ande सबने अे हैं ब्राबर हवे कुईप्रम्पदार ज्यारे सलक तो होए तो एना माटे कौनी हाजरी जरूरी छे तो ओक्सीजन नी हाजरी जरूरी छे जे तमें जानो छो तो अहीं आगल आपने कौनी सलगावी रहा छे ये मेगनेसियम ने कौने मेगनेसियम ब्राबर मेगनेसियम नी कौना साथे नी ओक्सीजन साथे नी प्रक्रिया तमें मेगनेसियम नी ओक्सीजन साथे नी प्रक्रिया तो ए दर्म्यान आपन ने जे पदार स्वरूपे मले चे शू मले चे तो तिया अगल आपन ने कैंक चारे सलगी रहे चे तो ए कैंक सफित पावडर स्वरूपे आपन ने तिया राक स्वरूपे जोआ मल से तो ए जी सफित पावडर जिस्वारूपे जी मले छे ए बीजु कई नहीं परन्तु एकसु छे नवो पदार्थ छे अने ए पदार्थ ने कया नामे उलखवामा आवे छे तो मेगनेसियम ओक्साइड यहने सु कही सु आपने मेगनेसियम ओक्साइड बराबर मेगनेसियम ओक्साइड तो अहीं आगर जी प्रथम प्रवुती हैती के जी मेगनेसियम नी पट्टीने जारे सलगावामा आवे छे तो एकोनी यादरीमा सलग से ओक्सेड यादरीमा तो जी मेगनेसियम प्लस ओक्सीजन तो आएकसु थाया प्रकरिया करनारा पदार्थ हो थ नवुक पदार्थ बने छे, एक कई बने छे तो magनेशियम ओक्साइड जे 100 कया स्वरूपे आपने मलसे राक स्वरूपे जोआ मल सेक सफेद पावडर सो रूपे बराबर अवे आज ये मेगनेसियम उकसाइड हसे एना गुण दर्मों नी बात करिए और मेगनेसियम आने ऑक्सिजन ना गुण दर्मों नी बात करिए तो एस उताई जेशे येमना बढलाई जेशे बराबर तो ऐ के अकल पण आपने कईक एमना अंदर फेरफार्ल जो आiblूआ कई फेरफार्ल हो तो एमनी अवस्ताओ बललानी बराबर पच्छी एमना गूणदरमों बलळाना राशानिक गुल्ण दर्मों तो आवा प्रकार ने जो फेर्फार था है तो आपने शुकही सकिए कि राशानिक प्रक्रिया अथ्वा राशानिक फेर्फार थाई रहे हो छे ओके एज रितना एक बीजी प्रवुती छे जे कही छे तो लेड नाइट्रेट के लेड नाइट्रेट नी पोटेशियम आयोडाईड ना ध्रावण वच्चे नी प्रक्रिया तो अगर शुलेवा मा आवे छे लेड नाइट्रेट नो ध्रावण कौनो ध्रावण? लेड नाइट्रेट अन्ने विजो शुलेवा मा आवे रहे छे पोटेशियम आयोडाइल पोटेशियम आयोडाइल प्राबर हवे आ बन्नी प्रकाना एक ध्रावाण छे प्राबर रास्यानिक पदालत हो छे हवे आ बन्नी वच्चे जारी प्रक्रिया करवा मां आवसे त्यारे जे बन्नी प्रक्रिया यानि कि बन्नी प्रक्रिया थेया बाद आपने कहीं नवा प्रक्रिया प्रक्रिया थेया बाद अन्य बीजो जे बनचे ए पोटेशियम नाइट्रेट पोटेशियम नाइट्रेट तो हवे जी प्रवुती छे के बनचे ए पोटेशियम नाइट्रेट ना पोटेशियम नाइट्रेट ना द्रावन वच्चे नी प्रक्रिया अने तेना अंदर पोटेश्यम आयोडाइड नो द्रावण उमेरवा मावेच अने उमेरी ने थोड़ा समय बाद सुधसे आपनने कईक नवापदार्तु जोवा मलसे इटले कि त्यां अगर कईक आपनने अध्राविय कणो आपनने पुटेश्यम आयोडाईड एक बनने के बाद आपनने अध्राविय कणू त्यां आगर जोवा मलसे ने परन्तु जहरे आपनने बच्चे प्रक्रिया थायेचे त्यारे कस्नमे मापने बनने ने एक विजामा बेगा करियेची ब्रावर रासाणिक प्रक्रिया थवाद द हीची त्यार बादापने deth timelines तायची सू जौआ मलशे के त्या कैकं अध्रावय क्णों जौआ मलशे अनि ये अध्राव्या खणो कोना होय छे तो जे पोटेश्यम नाइट्रेट छे जेसु पोटेश्यम नाइट्रेट जेना पीडा आउक्षेप जोवा मलसे पीडा आउक्षेप अब या आउक्षेप कोने केवा है तो जेऊं अत्यारे कई रहे चो के जे द्रावन मा आपनने अद्राव्य कणो जे जोवा मले छे बराबर आने एक सम्मेज बाद एसु तई जासे बदाज कानो निचे तड़ी सेट थे जासे बराबर तो एवा जे कणो जे प्रक्रिया मा ज बन्यों जे प्रक्रिया बाद एना अउक्षेप आपनने जोवा मल से अनने जे तरावन बन्चे बराबर ए दरावन सा नू बनी जासे बच्ची लेड आयोडायड नू दरावन बनी जासे ओके तो एजैआ अगल पं कईक STE अपनले नवा!!" पदार तो सर्जाता जोवा मले छ तो आपन प्रक्रिया प्रवुती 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 कोना साथे नी प्रक्रिया सल्फिरिक एसीड जेनु तम्हे सुत्रपन जानोचो कईू H2SO4 राबर जे जिंग दातों नी सल्फिरिक एसीड साथे नी प्रक्रिया एटले किसु करवा मा आवे चे एक कोनिकल फ्लास्क लेवा मा आवे जेना अंदर एसीड लेवा मा आवे चे मंद सल्फिरिक एसीड बड़ाबर अन्हे एना अंदर जिंग ना टुकडा जिंग दातों ना टुकडा तिया आगर लेवा मा आवे चे बड़ाबर तो जेना काराण हवे ए बन्ने वच्चे जिंग अन्हे एसीड वच्चे ज्यारे प्रक्रिया थसे तो प्रक्रिया बाद आपनने सुजवा मल से तो त्या अगर आगर कैंक जिंग द्रावण से ए द्रावाण बनी जासे ZNSO4 नू एटले के जिंक सलफेट नू बड़ाबर अने त्या अगर बिजू एक पदार जोवा मलसे हाइड्रोजन वायू जे उस सरजित सचे बड़ाबर के आ कॉनिकल फ्लाक्स मा थी आपने कहीं को दुमाडा स्वरुपे वायू स्वरुपे कोई पदार बाहर निकलतो जोवा मलसे अने एक कयो हसे तो हाइड्रोजन वायू नू त्यां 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 उस सरजित थाई रहेओ छे प्रक्रिया बाद बड़ाबर अने एनो अवलोकन करवा माटे यहनी चकाशनी करवा माटे शुकरे सक्के छे यहागल सडकती मिल बत्ती आपने राखी सुतो ए हाईड्रोजन वायू सुत असे दड़ाका साथे सडकतो आपने जोवा मलसे बड़ाबर तो आइक त्रीजी प्रवोती एनी साथे साथे जे आ कॉनिकल फ्लास्क से ए आपने घरम यहने टच करशु आपड़े स्पर्सी सुतो एनी कहीक आपने घरम थैलो पन जोवा मलसे यहनो मतलब के एनी साथे साथे जे प्रक्रिया थया बाद आपने जिंक सलफेट नू ध्रा वान जोवा मलें चे त्यार बाद हाइड्रोजन वाय उतपन थाये चे अनी यहनी साथे साथे कहीक उश्मा पन उतपन धति वही चे श्यो उतपन थाये चे वराबर तो आ कहीक त्रण प्रवोती आती जी तमने पुस्तक मां बतावेले लेथी बराबर के पहलो मेगनिसियम पट्टी ने सलगावामावे ए प्रवती के जेमा थी मेगनीशियम उक्साइड मों नवा पदार्ट तरीकी उत्पती थाये छे बड़ाबर बीजो तो लेड नाइटरेट द्रावन ने पोटेशियम आयोडायल साथे नी प्रक्रिया तो यहां आपने आउक्षेप जोवा मलया जेमा कया आउक्षेप पता कया द्रावन ना तो पोटेशियम नाइटरेट ना द्रावन ना आउक्षेप पता बराबर और अने ए पीडा आउक्षेप आपने जोवा मल से अने त्यार बाद आपने जिंक नी एसिड साथे कई H2SO4 सलफिरिक एसिड साथे नी प्रक्रिया थी सुजवा मल से पदार्थमा नवा पदार्थमा तो हाइडरोजन वायू तिया गल उत्पन थाये चे अने बिजु उष्मा पन उत्पन थाती होई चे तो हवे जिया अलग-अलग प्रवुतियों आपने जोई तो एमा एना पर्थी इस समझवानों तो के अईया अगर कई-कई राषानिक फिर्फार थता जोवा मल जेना कारंती आपने कई सकिये के राषानिक प्रक्रिया थाय रही चे तो कोई पन राषानिक प्रक्रिया थाय रही चे के नई तो ए अवलोकन करवा माटे आपने चार प्रकार ना अवलोकनों ना अधारे कई सकिये चे कया कया तो एक एनी अवस्तामा परिवर्थन थाओ जोई बड़ाबर बीजो यहनों वायू वायू नू उस्सर जन्त कोई प्रक्रिया थाय रही त्यामा थी वायू नियुद्पती थती होई जेमके आपने छेली प्रवर्थी जोई जिंक नी सलफिरी कैसीर साते ने तो तो आपने हाइड्रोजन गेस निकल तो जोवा मलतो दो तो एपन एक सुद जही राशानिक प्रक्रिया पची रंग परिवर्थन था तो बड़ाबर रंग परिवर्थन क्या आगल जोवा मलियू तो जे बीजी प्रवुती थी लेड नाइट्रेड वाली आने पोटेश्यम आय तो त्यां गल आपने पीला शेब जोवा मलियू एनो मतलब अवे रंग त्यां गसुद परिवर्थन था जोवा मलियू पच्छी तापमान मा परिवर्थन थातो जोवा मलियू तो जे प्रवुती त्रण अती तो एमा आपने उश्मा उत्पन थाती पन एक अनुबव थात कॉनिकल फ्लास्क तो कॉनिकल फ्लाक्स ने जारे आपने स्पर्सी सु तो त्यां अगर आपने उश्मा एटले के एक घरम थेलो जुआ मल से तो आ तमारे याद राखू के राशानिक प्रक्रिया थाई छे के नहीं तो एना माटे कया वलकोन आतारे नक्की करी सकाए तो एनी अवस्ता माँ परिवर्टन थातो हो जो हो जो है कई अवस्ता हो तो घन प्रवाई इने वायो बराबर जे प्रक्रिया पहला नी अवस्ता हो है एना करता कईक अलग अवस्ता माँ आपने जोहा मल से बिजु वायो माँ उस्सरजन थातो है प्रक्रिया बाद वायो न उस्सर ज़ेंके जे त्रीजी प्रवुती मां हाइपने हाइट्रोजन वायोनु उस्साची थत्तु जोवा मले तो एपन एकसु तही जशे राशानिक प्रक्रिया थाई जशे तो आच्छार फिरफारो तमारे याद राखवा जे राशानिक प्रक्रिया ओ बतावे छे हवे आपने समझ एक राशानिक सम्ही करणू के राशानिक प्रक्रिया कोने क्यावाई तो टुंक मां जे प्रक्रिया थाती होई तो ए प्रक्रिया मां कैक एक अथवा एक थी वधारे पदार्थो वच्चे प्रक्रिया थाई कैक नवो पदार्थ आपनने जोवा मल से अने एन ओल खीशू बराबर तो जिया अना एलना काराणे आपने कई सके किये सुधाये छे राषानिक फेर्फार तेया अगर थाई रहयो छे अन्य एन्य जोवा माटे अथवा तो थाई रहयो छे राषानिक प्रक्रिया थाई रहयो छे एक कोना परती समझी सके कया फेर्फारों परत परिवर्थन थतो है वायोनु उस्सर्जन थतो है रंगमा परिवर्थन थतो है अथवा तो तापमान मा परिवर्थन था है तो आपने कई सकीए छे है ओके हवे आपने वाद करिए के जी राशानिक समी करन कई रितना लखवा मा आवे जै तो ये लखवा ने योग्या पद्दती तो जेमके आपने एक अत्यारे राशानिक प्रक्रिया जोई के मेगनेस्यमनी पट्टेने जारे हवा मा सलगावा मा आवे मैगनेशयम निपटेने जारे हवावामा सरगावामा आवे त्यारे सूत भन भत तो तो मैगनेशयम ओकसाइड बन तो अथो तो मैगनेशयम ओकसाइड मा रुपान तरी थतता दा तो वे आज ये रासाइनिक प्रक्रियान वाक्या स्वरूपे वर्णन खुबद लामबूचे तो येने शंग्षिक्त स्वरूप मा लखुँ योगिया गणा से तो ये कई रितना लखी सकिए तो आने एक साब्दिक स्वरूपे लखुँ एक सुचे शरल मार्ग गणी सकाए तो अहिए आग साब्दिक स्वरूपे कई रितना जेमके अत्यारे में प्रवूतियों मा तमने साब्दिक स्वरूपे लखी ने बतावे तो के कया पदार्थो पर प्रक्रिया थाई रही छे अने कया नवा पदार्थो बनी रहा छे बराबर चेम के यह मेगनेसियम नी पट्टी नू हवा मा दहन माटे नू स्ताब्दिक समी करण बता वेलू छे तो जे मां magnesium, अवे प्रक्रिया मां भाग लिना रा पदार्तों कैया आता तो एक magnesium नी पट्टीती जेना मांटे आपने लखी दिदू magnesium अन्ये, जे सलगावामा आवे छे तो कोनी हाजरी मां सलगे छे तो oxygen नी आजरी मां तो यहाग जे प्रक्रिया मा भाग ले छे, प्रक्रिया थवा माटे भाग ले छे, तो एवा पदार्थोने सु क्या मा आवसे, प्रक्रिया को क्या मा आवसे, प्रक्रिया को क्या मा आवसे, प्राबर, अने इंगलिस मा कई सु रियक्टंट, उके, जेना द्वारा सु तही रह प्रक्रिया थाई रही छे त्यार बाद हवे याङं गरती वदारी प्रक्रिययक को घंत हों थाँ पड़शे। तो यहाँ बेपदार्थ हो तह रिनाकाने शुुआ अगरीकारीकारीका अभाद पदार्थ बनी रहेऊचे तो मैगनेशीओ अक्साइद आवाजी नवापदार्थ नी ऊत्पती था यहने अपर शुकािशो नीपस तरीके उल खीशो आवे कया सब्द स्वरूपे ओलखीसु अवे निपज, जी प्रक्रियामा भागले छेने कैसु प्रक्रियक औने जी नवा पदार्थो बने छेने शु कैसु आपने निपज, जैने इंगलिसमा कैवा माँशे प्रोडक्ट तो अहीं रहसानिक प्रक्रियामा अनुबावता मैगनेशियम औने ओक्सिजन जेवा पदार्थोने सुछे प्रक्रियक औने प्रक्रिया दर्म्यान जी नवो पदार्थ कईो बनेो मैगनेशियम ओक्साइट सुछे तो निपज छे, ब्राबर अवे या बनने जे साब्दिक स्वरूप या प्रेदर्शावी तो यहमा प्रक्रियकने निपदनी वच्चे सानी निशानी करवा माँ आवे छे तिर्नी निशानी अने तिर्नी निशानी ए दिशा कही तरफ नी ओए छे तो निपद तरफ नी ओए छे ए कई तरफ नी होए चे निपज तरफ नी वड़ाबर एलेके ए प्रक्रिया ए तरफ थाई रही छे M A बतावे छे पचे प्रक्रियाकोने साब्धिक समीगरारमा डाबी तरफ तेम्नी वच्छे प्लस्ट चिंधाद द्वारा लखवा मा आवदा होए छे एठ manner के जयारे मानलोकी प्रक्रियाको एकथी वधारे होए अने एनी सामे निपजों पन एक्थी वधारे मर्ती होय, तो ए वधानी वच्यशु करवामा आवतु होय चे, प्लस्नी निचानी करवामा आवती होय, के हम कारंके तिना अगल एकथी वधारे तिना आगल प्रक्रियक अथ्वा निपज बनी रही चे अत्वाथो उत्पन रही छे ओके तो इनी चाथी साथी बिजुके जे तीर नुँ मात वह एटलेकर जे तीर नी दिशा एक कॉने तरफ नी राखवामा आवती वहां छे निपप जो तरफ नी होए छे जे प्रक्रियाने दिशा वहारनावे छे ओके तो अईया अगर छे साब्दिक स्वारूपे प बे प्रकार्णा गाटे लिएखे जी राषानिक समीं करना अवे आख खुझे छे आखके जी-एयनेसु कहवामा आऊ JENNY राहसाईनिक समीं कहवामाह दोचे पराबर्ब एक साब्दिक राहसाईनिक समीं करना दोच कहचे बदा प्रक्रियक जे त 하겠습니다 दाभी बाजना छे यहें ऊशु चे बता प्रक्रिया करने , तीरी झमनी बाजणा छे निपज ब्रबत एकथी बदारे प्रक्रिया क्यों ANYटे प्लस करीन लखा out on the floor । जो निपज पने एकथी बदारे ली ओ नहीं पूलेस प्लस करीन कोने केवाई हवे अगावन हवे पच्छी ना जे टॉपिक मा आपड़े जोईशू के राष्चानिक सम्हिकरन लखवाना योग्य स्वरूपो ओके अने अने सम्तोलीट कई रितना करवामा आवे छे प्राबर ठेंक्यू